संडे वाले दिन का मौसम बहुत ही अच्छा है और आइए जानते हैं किस तरीके से निकलने वाला है हमारा संडे फंडे और राशिफल आज का हमारे अपने Pawan गुप्ता के साथ।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ASTRO PAWAN। स्वागत है आपका हमारे इस प्रोग्राम में जिसमें हम बात करते हैं आपकी राशियों की। कैसा रहेगा आज का दिन आपके लिए, करेंगे चर्चा इसके ऊपर। उससे पहले शुरुआत करेंगे आज के पंचांग की। आज दिन 6 SEPTEMBER 2020 और दिन जो है वो रविवार का रहेगा। कृष्ण पक्ष की आज जो है चतुर्थी तिथि रहेगी। रेवती नक्षत्र रहेगा और जो जातक इस नक्षत्र में पैदा होते हैं उनको जो है गनमूल की पूजा लगती है। तो और आज जो राहु काल का समय रहेगा वो शाम के चार बज के तेरह मिनट से लेके पाँच बजकर चालीस मिनट तक जो है वो रहेगा और हिंदू कैलेंडर के हिसाब से जो है भाद्रपद मंथ रहेगा। तो जैसे मैंने पहले भी बताया कि पितृपक्ष चल रहा है, श्राद्ध चल रहे हैं। जो जिन जातकों की कुंडली में पितृदोष है तो वो अपने पितरों के लिए जरूर ब्राह्मणों को भोजन करवाए और गरीबों की जितनी मदद हो सकती है वो उतनी ज़रूर करे। वो आपके लिए बहुत ही शुभकारी रहता है, जिससे हमारे जो है पितृ प्रसन्न होते हैं और हमारा जो पितृदोष है वो भी दूर होता है। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की राशियों से। सबसे पहले जो है बात करेंगे मेष यानी कि Aries राशि से। चंद्रमा आज भी आपके जो है वो द्वादश भाव में बना हुआ है। थोड़ी सी चिंता का विषय जरूर रह सकता है दोपहर के, के आधा दिन आपके लिए थोड़ा, उसके बाद जो है समय आपके लिए अच्छा हो जाएगा। आ, माता की सेहत को लेके जो थोड़ी सी चिंता है वो भी आज थोड़ी सी कम हो जाएगी दोपहर के बाद, जैसे चंद्रमा का गोचर होगा और आ, से, उनकी सेहत में भी सुधार आ जाएगा और आपको भी जो है मानसिक कष्ट कम हो जाएंगे। और आगे बात करते हैं Taurus यानी कि वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि की बुध जो है वो आपके पंचम भाव में उच्च का पड़ा हुआ है और चंद्रमा भी जो है वो आपके एकादश भाव में है। जो दिन की शुरुआत तो बहुत अच्छी होगी, पर उसके बाद थोड़ा सा समय आपको चिंतामय हो सकता है। किसी न किसी प्रकार का खर्चा आपको जो है वो तंग कर सकता है। थोड़ा जेब पे ज़रूर अपने ध्यान रखें और खर्चा फालतू का ना करें। ज़रूरत से ज़्यादा व्यय आपको नुकसान कर सकता है, जिससे आर्थिक स्थिति भी बिगड़ सकती है। आगे बात करते हैं Gemini यानी कि मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों के लिए जो है समय बहुत अच्छा रहेगा। हर तरफ से लाभ ही लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है। कार्य क्षेत्र में अगर बात करूँ तो उसमें भी आपको कोई ना कोई लाभ हो सकता है। सहयोगियों के साथ आपके रिलेशन जो है वो मधुर बनेंगे और दिन के आधे दिन के बाद आपको जो है वो बहुत अच्छा किसी न किसी प्रकार का लाभ होता हुआ भी दिखाई दे रहा है। आर्थिक स्थिति बहुत आपकी अच्छी रहेगी, तो किसी प्रकार का कोई चिंता का विषय नहीं है।
आगे बात करते हैं कर्क यानी कि Cancer राशि की। चंद्रमा आपके भाग्य स्थान में जो है वो बहुत ही एक अच्छा योग बनाता है। कार्य क्षेत्र में बहुत ही आप सफलता प्राप्त करेंगे, हर तरफ से अपने भाग्य को बनाने वाले होंगे और आपका जो है हर कार्य भी आपका पूर्ण होता हुआ दिखाई दे रहा है। पति पत्नी में भी संबंध जो है वो मधुर होते हुए दिखाई दे रहे हैं और अगर कहीं कोई दिक्कत परेशानी चल रही थी तो उसमें भी सुधार होता हुआ दिखाई दे रहा है। किसी प्रकार का चिंता करने की जरूरत नहीं है, भाग्य साथ देगा, आर्थिक स्थिति भी अच्छी रहेगी। आगे बात करते हैं Leo यानी कि सिंह राशि की। चंद्रमा आपके जो है वो अष्टम भाव में बना हुआ है। दिन की शुरुआत थोड़ी सी जरूर चिंतामय हो सकती है, पर उसके बाद जो समय आपके लिए बहुत अच्छा होगा, भाग्य आपका साथ देने वाला होगा। हर प्रकार से भाग्य पे आप अपने काम पे विजय प्राप्त करेंगे और अपना जो है क्या दूर दराज की विदेश की यात्रा भी की जा सकती है और दूर विदेशों से संबंध भी आपके मधुर बन सकते हैं। हो सकता है किसी न किसी प्रकार से आपको विदेश से संबंधित कोई ना कोई कॉन्ट्रैक्ट और उनसे जुड़ा हुआ कोई कार्य भी आपका पूर्ण हो जाए। आगे बात करते हैं Scorpio यानी कि सॉरी Virgo यानी कि कन्या राशि की। बुध आपके लगन में उच्च का होके पड़ा हुआ है, बहुत ही एक अच्छा योग है। कार्य क्षेत्र में सफलता ही सफलता मिलेगी और बृहस्पति भी जो है वो आपका चतुर्थ भाव में केतु के साथ पड़ा हुआ है। माता की तरफ से हर प्रकार की सुख समृद्धि मिलेगी। कोई निवेश करना चाहते हैं, किसी प्रकार किसी प्रकार की इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आज की जा सकती है। समय आपके लिए बहुत ही शुभ रहेगा, हर प्रकार से आपको लाभ ही लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है। आगे बात करते हैं Libra यानी कि तुला राशि की। चंद्रमा जो है वो आपके छठे भाव में है, उसके बाद जो है गोचर करेगा वो दिन के मिड में वो सप्तम भाव में, जो समय आपके लिए अच्छा रहेगा। पत्नी की तरफ से आपको किसी न किसी प्रकार का फायदा हो सकता है, या मैं अगर कहूँ तो पार्टनरशिप से कोई ना कोई लाभ जरूर आपको हो सकता है। अगर पार्टनरशिप करने जा रहे हैं तो आज की जा सकती है। बस एक चीज़ का ध्यान रखें, जो भी डॉक्यूमेंट्स करने हैं साइन वो दोपहर के बाद करें। आगे बात करते हैं Scorpio यानी कि वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वालों के लिए समय थोड़ा सा दिन की शुरुआत तो अच्छी होगी, बट उसके बाद थोड़ा सा मन में चिंता, काम बहुत ज़्यादा एक आपके बढ़ जाएंगे, जिससे कि यह मन आपका काफ़ी जो है उचाट रह सकता है, किसी न किसी प्रकार की चिंता हो सकती है। तो कोशिश करें कि जो एक एक करके काम को करें, एक, एक, एक साथ इकट्ठे काम ना सारे करें, नहीं तो जो है आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। आगे बात करते हैं धनु यानी कि SAGITTARIUS राशि की। चंद्रमा आपके चतुर्थ भाव में, उसके बाद वो जो है पंचम भाव में गोचर करेगा। अष्टम भाव का मालिक है, थोड़ी सी संतान की तरफ से चिंता जरूर आपको सता सकती है। किसी न किसी प्रकार का अगर उनका एग्जाम है तो रिजल्ट कुछ अच्छे आने के योग नहीं बनते दिखाई दे रहे हैं। या हो सकता है आपने कोई जॉब अप्लाई की है या किसी न किसी प्रकार का अगर आप कोई एग्जाम देने जा रहे हैं तो उसमें भी बहुत समय जो है वो आपके लिए शुभ नहीं रहेगा। आगे बात करते हैं capricorn यानी कि मकर राशि की।
चंद्रमा आपके जो है तृतीय भाव में थोड़ी सी दिन की शुरुआत मेहनत से होगी, बट उसके बाद आपको जो है लाभ ही लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है। उसके बाद आप किसी प्रकार का आपके सुख में काफ़ी बढ़ोतरी होती हुई दिखाई दे रही है। भाग्य आपका साथ देने वाला होगा। अपने जिद्दी स्वभाव के कारण अपने जो कई बार क्या होता है, हम किसी चीज़ के लिए अड़ जाते हैं तो वो जिद्दी स्वभाव हमारे लिए कई बार बहुत फ़ायदेमंद रहता है, क्योंकि हम एक निष्ठा कर लेते हैं कि जो भी कार्य मैंने शुरू किया है इसको पूर्ण करके ही छोड़ना है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि कार्य की शुरुआत तो मेहनत से होगी, पर उसके बाद जो है कार्य आपका बिल्कुल बन जाएगा, किसी प्रकार की चिंता की जरूरत नहीं है। आगे बात करते हैं aquarius यानी कि कुंभ राशि की। कुंभ राशि वालों के लिए जो है चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में, उसके बाद गोचर करेगा तृतीय भाव में। थोड़ी सी मेहनत जरूरत से ज्यादा हो सकती है, खर्चे पर नियंत्रण रखने की खास जरूरत है। सेहत आपकी बिगड़ सकती है, कहीं सर्दी जुकाम हो सकता है तो उसका थोड़ा सा जरूर ध्यान रखें, नहीं तो आपको जो है चिंता का विषय है ये सेहत की तरफ से आपके लिए। बुध भी जो है वो अष्टम भाव में कहीं ना कहीं आपकी नर्व सिस्टम को भी वो आपको बिगाड़ सकता है, तो इसका थोड़ा सा ज़रूर ध्यान रखें। और खर्चों में जैसे आगे भी बताया तो आपके खर्चे ज़्यादा, इनकम कम, वो थोड़ा सा ज़रूर ध्यान रखें। आगे बात करते हैं pisces यानी कि मीन राशि की। चंद्रमा लगन में दिन की शुरुआत अच्छी और उसके बाद चंद्रमा जो है वो आपका गोचर करेगा द्वितीय भाव में, बहुत ही अच्छा रहेगा। उसके बाद धन लाभ की प्राप्ति, कार्य क्षेत्र में भी आपको जो है सफलता मिलेगी और काम में आपके सुधार भी होगा। और अगर आप काम में एडिशन करना चाहते हैं तो उसके लिए भी समय बहुत ही शुभ रहेगा। संतान की तरफ से कोई अच्छा शुभ समाचार मिल सकता है और जो लोग शादी के लिए प्रस्ताव के लिए इंतजार कर रहे हैं उनके लिए भी ये समय अच्छा है। कोई अच्छा शादी का प्रस्ताव आ सकता है जो आगे चल के आपके लिए फायदेमंद हो सकता है। तो कल फिर मिलेंगे आपकी राशियों को लेकर, तब तक के लिए नमस्कार।